हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। मैं संदीप परमार अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसे कॉइन के बारे में जिसमें एक बहुत शानदार मोमेंटम आया था, या फिर बात करें कुछ ऐसे लोगों ने जिनके ट्वीट करने से उस कॉइन में एक शानदार तेज़ी आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं डोज कॉइन की। जिस तरीके से एलोन मस्क का फेवरेट कहे जाने वाले डोज कॉइन में जब भी एलोन मस्क ट्वीट करते हैं तो डोज कॉइन में एक शानदार तेज़ी देखने को मिलती है। अभी न्यूज़ की बात करें तो डोज कॉइन पिछले एक क्वार्टर या पिछले छः महीने से बिल्कुल भी डेड पड़ा हुआ है, कोई शानदार तेज़ी नहीं देखने को मिल रही है। लेकिन GameStop to now accept Dogecoin तो एक बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। चाहे हम एएमसी की बात करें, इंटरटेनमेंट कंपनी, वो भी डोज कॉइन को as a payment method accept कर रही हैं। तो ये वो दो शानदार न्यूज़ हैं जिसकी वजह से आपको डोज कॉइन में एक शानदार तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर हम तीसरी न्यूज़ की बात करें तो कुछ दिनों पहले जो अगली न्यूज़ थी वो ये थी कि जैसे ही टेस्ला कंपनी के सीईओ एलोन मस्क ट्वीट करते हैं कि Tesla will accept Dogecoin as a payment, तो डोज कॉइन में 20% की तेज़ी देखने को मिलती है। लेकिन एक बहुत बड़ा मोमेंटम नहीं देखने को मिलता है जो कि पिछली बार या फिर उनके ट्वीट से हर बार देखने को मिलता है। तो ऐसा पहली बार हुआ है, तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। आने वाले साल में यानी 2022 में डोज कॉइन के प्राइस में आपको एक शानदार मोमेंटम देखने को मिलेगा, एक बहुत शानदार तेज़ी देखने को मिलेगा, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से डोज कॉइन बिल्कुल डेड पड़ा हुआ है। तो पूरी डोज कम्युनिटी और एलोन मस्क भी यहाँ पर उसे बहुत ऊपर ले जाने के लिए एक पंप का इंतजार कर रहे हैं। आने वाले समय में डोज कॉइन में एक शानदार पंप आपको जरूर देखने को मिलेगा। अगर हम अभी के प्राइस की बात करें तो डोज कॉइन में काफ़ी अच्छी बाइंग हो रही है, क्योंकि मार्केट में काफ़ी बुलिश पैटर्न दिख रहा है बिटकॉइन में, जिसका असर डोज कॉइन के प्राइस पे भी देखने को मिलेगा। और अगर हम पिछले प्राइस की बात करें तो जब एलोन मस्क ने ट्वीट किया था उससे पहले बिटकॉइन तेरह रुपये के आसपास चल रहा था, और अभी भी अब बिटकॉइन में बीस रुपये के आसपास इसने ऑल टाइम अपने जो छोटा मोटा इसका हाई था अभी पिछले क्वार्टर का उसे टच किया था। उसके बाद डोज कॉइन फिर से भारी गिरावट देखने को मिली है। पिछले कुछ समय में डोज कॉइन बिल्कुल डेड पड़ा हुआ है, तेरह रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, और ये तेज़ी आने वाले समय में ज़्यादा दिनों तक बरकरार रहने के चांसेस हैं। तो जब भी डोज कॉइन के प्राइस में एक शानदार मोमेंटम बनेगा तो डोज कॉइन अपने ऑल टाइम हाई 54, 58 रुपीज़ को क्रॉस करने के बाद एक डॉलर जाने का चांस है। जी हाँ दोस्तों, 2022 में डोज कॉइन जरूर एक डॉलर को टच करेगा। तो अभी तक आपने इसमें अपनी होल्डिंग बना रखी है तो आप इसे ज़रूर होल्ड करके रखें। अगर आपने अभी तक बाइंग नहीं किया है तो आप छोटे-छोटे अमाउंट में ऐसे कॉइन में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए आप सभी का धन्यवाद।